बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक कार्यक्रम के दौरान राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और pm modi पर जमकर निशाना साधा। नीतीश ने कहा कि RSS का आजादी की लड़ाई से उनको कोई लेना देना नहीं था। इसके साथ ही pm modi को नए देश के नए पिता बनाए जाने पर भी सवाल पूछा। नीतीश कुमार ने कहा, आजादी की लड़ाई से उनका कोई लेना देना नहीं था। आजादी की लड़ाई में RSS का कोई योगदान रहा क्या? हमारे पिता आजादी की लड़ाई में थे, उनसे हमको आजादी की लड़ाई के बारे में एक एक बात पता चली। बापू के योगदान को हम लोग कभी नहीं भूल सकते। हमने नए राष्ट्रपिता के बारे में सुना है, अखबारों में पढ़ा है। बताएं, नए भारत के नए पिता ने देश के लिए क्या किया? बताइए, कहाँ भारत आगे बढ़ा? सिवाय इसके कि नई टेक्नोलॉजी आ गई, लेकिन इसका भी उन्होंने जबरदस्ती रूप से उपयोग किया। इससे पहले राहुल गांधी के प्रधानमंत्री पद की उम्मीदवारों को लेकर नीतीश कुमार ने कहा था कि विपक्ष की तरफ से राहुल गांधी के बतौर पीएम पद के चेहरे पर हमें कोई दिक्कत नहीं है। इसके लिए विपक्षी दल आपस में बातचीत करेंगे और उन्हें एकजुट करने की जरूरत है। हमें कोई दिक्कत नहीं है, बैठक करके चर्चा करेंगे। नीतीश ने कहा कि पार्टी का कार्यक्रम करना सबका अपना काम है, पार्टी के काम से हम लोगों को मतलब नहीं है। जैसे ही ये लोग अपने काम से फ्री हो जाएंगे उसके बाद फिर बैठक बुलाएंगे। नीतीश का कहना था कि हम लोग बैठक में आपस में बात करेंगे और आगे के बारे में तय करेंगे, उसी के आधार पर आगे की रणनीति तय होगी। अभी अपना अपना कार्यक्रम चल रहा है। नीतीश ने कहा कि राहुल गांधी को पीएम उम्मीदवार बनाने से उन्हें कोई समस्या नहीं है। हालांकि उन्होंने दोहराया कि वे दावेदार नहीं हैं। बता दें कि एमपी के पूर्व सीएम और कांग्रेस नेता कमलनाथ ने कहा था कि विपक्ष की तरफ से संयुक्त रूप से राहुल गांधी 2024 के चुनाव में पीएम पद के उम्मीदवार होंगे। कमलनाथ ने भारत जोड़ो यात्रा के लिए राहुल गांधी की खुलकर तारीफ की और कहा, वे सत्ता के लिए नहीं बल्कि देश के आम लोगों के लिए राजनीति कर रहे हैं। जहां तक 2024 के लोकसभा चुनाव का सवाल है तो राहुल गांधी न सिर्फ विपक्ष का चेहरा होंगे बल्कि प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार भी होंगे।